Hello there, Assalamualaikum all of you and welcome back to the channel Today we are gonna discuss about rule of thumb के rule of thumb क्या होता है आपने इसकी definition और कुछ example देखनी है तो इन्शालला ये concept भी आज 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 आपको clear हो जेगा देखें जो rule of thumb होता है वो base करता है practical knowledge पे not practical knowledge मतलब ये जो लोगों ने तजर्बे किये होते हैं उसकी बिना पे हम rule of thumb बनाते हैं इसका कोई scientific proof नहीं है ये 100% ठीक नहीं हो सकता कभी कभी ठीक भी हो सकता है तो अब हम इसकी example देखते हैं तो ये मुजीद हमें clear होगा देखें मसाल के तोर पे जैसे हम कहते हैं कि अगर आपका computer सही काम नहीं कर रहा तो इसको जो है restart कर लो ये एक rule of thumb है लेकिन जरूरी नहीं है कि अगर आपका computer सही काम नहीं कर रहा आप restart करेंगे तो ठीक होजेगा इसी तरह cell phone के अंदर होता है कि जी पानी में गिर गया है तो इसको दो दिन दूब में रख दो ये अपने rule of thumb बनाया होगा है कि दो तीन दिन पन इसको दूब में रखें तो ये ठीक होजेगा ये एक rule of thumb है जो लोगों ने अपने practical experience की बिना पे बनाया होगा है अब हम इसकी कुछ example देखते हैं जैसे मिसाल के दोर पे if you are struggling with the software a rule of thumb is to restart the computer कि जैसे अगर आपका computer software काम नहीं कर रहा तो rule of thumb ये है कि इसको दोरा से restart करो इसी तरह during travel the rule of thumb is don't take anything from anyone to eat कि जब अब सफर कर रहे हों किसी से कोई चीज लेके ना खाएं ये rule of thumb है यानि कि अबने खुद ही बनाया है कि जब अब सफर कर रहे हों किसी से कोई चीज लेके नहीं खानी जाई है इसी तरह when it is windy outside the rule of thumb is always take umbrella when you get outside कि जब बाइट बोथ तेज़ तेज़ थे हुआँ चाल रही हों तो rule of thumb ये है कि अपने साथ छतरी लेके जाएं umbrella अपने साथ जो है वो लेके जाएं तो ये सारे क्या थे rule of thumb जो हमने अपने तिजरबात की बिना पे बनाए हुए इसका कोई सेंटिफिक प्रूफ नहीं है इसकी कोई थे ही है तो ये सारे के सारे जो है rule of thumb कहलाते है So thank you so much guys for watching the video If you like the video please hit the like button and don't forget to subscribe the channel Inshallah in next video gonna coming here again with new topic Till then take care of yourself your family and people around you